हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इतिहास प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत हम देखेंगे अध्याय दस, दक्षिण भारत का इतिहास, चोल, चालुक्य और पल्लव। इससे पहले मैंने नौ अध्याय पर चर्चा की, उसे पढ़ाया, उसे बताया। अगर आपने हमारा वह वीडियो नहीं देखा तो आप जा कर के हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बहुत ही मजबूत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किनका Periplus of the Erythraean Sea में दक्षिणापथ के दो महत्वपूर्ण अंतरराज्यीय बाजारों के रूप में उल्लेख हुआ है? तो प्रतिष्ठान एवं तगर का। प्राचीन पत्तन पुहार किसके तट पर स्थित था? तो बी जो है कावेरी के तट पर स्थित था। चोल राजवंश के निम्नलिखित शासकों में से किसने सर्वप्रथम दक्षिण पूर्व एशिया के विरुद्ध नौसैनिक अभियान चलाया? तो सी जो है राजेंद्र प्रथम हो जाएगा। वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? तो वह कुलोतुंग था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बत्तीस व्यापारी सॉरी बहत्तर व्यापारी चीन में किसके कार्यकाल में भेजे गए थे? तो कुलोतुंग प्रथम के कार्यकाल में भेजे गए थे। चोल राजाओं में किस एक ने सीलोन पर विजय प्राप्त की थी? तो सी राजेंद्र ने सीलोन पर विजय प्राप्त की थी। निम्नलिखित चोल शासकों में जिसने बंगाल की खाड़ी को चोल झील का स्वरूप प्रदान कर दिया था वह कौन था? तो वह भी राजेंद्र प्रथम था। निम्नलिखित में से किस चोल शासक को चोल गंगक नामक बृहद कृत्रिम झील बनवाने का श्रेय दिया जाता है? तो बी जो है राजेंद्र को दिया जाता है। निम्नलिखित में से किसको दक्षिण भारत के विशेषकर चोल युग के स्थापत्यों की विश्व में श्रेष्ठतम प्रतिमा रचना माना जाता है? तो बी जो है नटराज की माना जाता है। गंगे कोडक चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? तो सी राजेंद्र प्रथम ने की थी। भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। शब्द विवरण एरिपति भूमि जिससे मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशयों के रख रखाव के लिए निर्धारित कर दिया था। तनयूर एक अकेले ब्राह्मण अथवा एक ब्राह्मण समूह को दान में दिए गए ग्राम। घटिका प्रायः मंदिरों के साथ संबद्ध विद्यालय इस युग्म में से कौन सा युग्म सही है? तो युग्म जो है पहला और तीसरा सही, इसलिए ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा।
नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति एक उत्कृष्ट उदाहरण है, तो यह चोल कला की एक उत्कृष्ट उदाहरण है। चोल राज्य में नाट्य विनियोगम शब्द का क्या अभिप्राय था? तो सी नाडु के खर्च के लिए एक कर। चोलों के अंतर्गत तटटोली कर अदा करते थे, तो सी सुनार करते थे। कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश था, तो ए चोल राजवंश था। चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन के बहुत से ब्यौरे जिन शिलालेखों में हैं वह कहाँ हैं? तो वह डी उत्तर मेरूरी में है। किस दक्षिण भारतीय राज्य में उत्तर संग उत्तर ग्राम प्रशासन था? तो यह सी चोल में जो है उत्तर ग्राम प्रशासन था। निम्नलिखित में कौन चोल प्रशासन की विशेषता थी? तो बी जो है ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता। चोलों का राज किस क्षेत्र में फैला था? तो डी जो है कोरोमंडल तट दक्कन के कुछ भाग में फैला था। निम्नांकित राजवंशों में से किसके शासक अपने शासनकाल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देते थे? तो बी जो है चोल वंश में। वह दक्षिण भारतीय राज्य जो अपनी नौसैनिक शक्ति हेतु प्रसिद्ध था, तो बी जो है चोल वंश था। चोल शासकों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा वारियम उद्यान प्रशासन के कार्य देखता था? तो सी जो है टोटवारियम। प्राचीन भारत का वह राज्य जो नौसेना के लिए प्रसिद्ध था, तो बी जो है चोल वंश हो जाएगा। निम्न में से दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? तो ए जो है चोल वंश था। कोप्पम की लड़ाई निम्नांकित के बीच हुई थी, तो बी जो है पश्चिम चालुक्य और चोल वंश के बीच हुई थी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चोलों ने पांड्य तथा चेर शासकों को पराजित कर महाद्वीपीय भारत का प्रारंभिक मध्यकालीन समय में अपना प्रभुत्व स्थापित किया। चोलों ने दक्षिण पूर्वी एशिया के शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध सैन्य अभियान करके कुछ क्षेत्रों को विजित किया। इन कथनों में से कौन सा सही है? तो सी जो है दोनों, एक और दोनों सही हैं। चोल साम्राज्य को अंततः किसने समाप्त किया? तो डी जो है मलिक काफूर ने समाप्त किया। दक्षिणी भारत का प्रसिद्ध तक्कोलम का युद्ध हुआ था, तो बी चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ था।
निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण रानी लोक महादेवी द्वारा किया गया था? तो डी जो है पट्टडकल विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण जो है इनके द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किसका राज्य जैन धर्म मानने वाले तथा जैन मंदिरों का निर्माण करने वाले धनाढ्य व्यापारियों के लिए ख्यात था? तो बी जो है चालुक्य वंश। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? तो सी पुलकेशिन द्वितीय था। चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? तो ए वातापी थी। निम्नलिखित में से किस वंश द्वारा प्रायः महिलाओं को प्रशासन में उच्च पद प्रदान किए जाते थे? तो बी चालुक्य वंश में। निम्न में से किस चीनी यात्री ने चालुक्यों के शासनकाल में चीन एवं भारत के संबंधों का विवरण दिया है? तो बी में ह्वेनसांग ने। निम्नलिखित में किसके लिए कहा जाता है कि उसने शास्त्रार्थ में अनेक बौद्धों और जैनों को पराजित किया तथा पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को शैव धर्म में दीक्षित किया? तो ए जो है अपर हो जाएगा। किस राजवंश ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया है? तो ए चालुक्य ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया है। प्राचीन पत्तन एवं उनकी अवस्थित के युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो सी जो है मसलिए कोंकण सुमेलित नहीं है। मत्तविलास प्रहसन का लेखक कौन था? तो सी महेंद्र वर्मन था। पट्टिनम थे सी बंदरगाह शहर। निम्नलिखित में से कौन से पत्तन दक्षिण भारत के पश्चिमी तट पर स्थित थे? तो सी जो है कावेरी पट्टनम, दूसरा कोरक्कय, तीसरा मुशीरी, चौथा तोंडी। तो कूट के माध्यम से जवाब देना है तो इसका आपका तीसरा और चौथा हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन सी हो जाएगा। मतलब मुशीर और तोंडी ये पश्चिमी तट पर स्थित है। नेक्स्ट है, तीसरी शताब्दी के वारंगल प्रसिद्ध था, तो सी लोहे के यंत्रोपकरणों हेतु प्रसिद्ध था। ईदंगाई तथा वालंगाई थे, तो यह ए सामाजिक वर्ग के थे। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था? तो डी जो है मणिग्राम था। निम्नलिखित में से कौन शैव धर्म के समायाचार्य थे? नाथ मुनि, मणिक्कावाचकर, संबंदर, सुंदर। नीचे दिए गए कूट के माध्यम से जवाब देना है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वह सी हो जाएगा, सेकंड और थर्ड आपका सही हो जाएगा।
पांड्य राज की जीवन रेखा कौन सी नदी थी? तो इसमें जो है कृष्णा नदी थी। सूची फर्स्ट को सेकंड से मिला सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह आपका ए हो जाएगा, मतलब चालुक्य का बादामी, पल्लव का कांचीपुरम, हर्ष का कन्नौज तथा जो पांड्या है उसका मदुरई हो जाएगा। कवि कालिदास के नाम का उल्लेख किसमें हुआ है? तो बी जो है ऐहोल के उत्कीर्ण लेख में हुआ है। पुलकेशिन प्रथम बादामी शिलालेख शक वर्ष चार सौ पैंसठ का दिनांकित है। यदि इसे विक्रम संवत में दिनांकित करना हो तो वर्ष कब में होगा? तो वर्ष छः सौ एक में होगा। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ है तो पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में हुआ है। ऐहोल अभिलेख निम्नलिखित में से किस एक की कृति का विवरण देता है? तो ए जो है पुलकेशी द्वितीय की कृति का विवरण देता है। निम्न में से किस स्रोत में हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का वर्णन है? तो सी जो है वह तीसरा और चौथा हो जाएगा, मतलब हर्ष का बांसखेड़ा अभिलेख तथा पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख। तो यह जो है तीसरा जो है सी में दिया हुआ, तीसरा एवं चौथा दोनों सही हैं। एक चालुक्य अभिलेख के तिथि अंकन में शक संवत का वर्ष पाँच सौ छप्पन दिया हुआ है, इसका तुल्य वर्ष है तो डी छः सौ चौंतीस ईस्वी हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो राजा पहला कथन जो दिया हुआ है वह राजाओं ने भगवान विरूपाक्ष की ओर से शासन करने का दावा किया। शासकों ने देवताओं के साथ अपनी घनिष्ठ संलग्नता इंगित करने के लिए हिंदू सुरात्राण उपाधि का प्रयोग किया। तीसरा है सभी राजसी आदेशों पर कन्नड़, संस्कृत और तमिल में हस्ताक्षर किए थे। चौथा जो है राजसी आकृति मूर्ति अब मंदिरों में प्रदर्शित की जाती थी, जिसे नीचे दिए गए कोड के प्रयोग से देखना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एक दो और दो चार सही हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा इसमें। चोल राजवंश द्वारा निर्मित बृहदेश्वर मंदिर में शिव का कौन सा रूप सर्वाधिक विशिष्ट है? तो शिव का हरिहर रूप जो है सर्वाधिक विशिष्ट है।
नवीं शताब्दी ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई? तो यह ए विजयालय के समय में। चोल शासक का नाम बताइए जिसने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त की थी। तो ए जो है राज राज प्रथम हो जाएगा। चोल शासकों के समय बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात हुई तो डी जो है नटराज शिव की कांसे की प्रतिमा जो है सबसे अधिक विख्यात हुई। किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ की थी? तो डी राजराज प्रथम ने प्रारंभ की थी। कांची का विख्यात कैलाशनाथ मंदिर किसने बनवाया था? तो ए नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। चोल युग प्रसिद्ध था निम्न के लिए कौन सा सही है? तो बी ग्रामीण सभाएं सही हो जाएगा। चोल काल के पेरुवली किस किसे निरूपित करते थे? तो ए प्रमुख मार्ग को निरूपित करते थे। निम्नलिखित में से किस चोल शासक ने नागपट्टनम में एक बौद्ध विहार के निर्माण में शैलेंद्र सम्राट मरुजतुंग वर्मन के साथ सहयोग किया था? तो सी राजा राजा प्रथम ने किया था। चोल राज्य में निम्नलिखित प्रशासनिक इकाइयों पर विचार कीजिए। कोट्टम, उरु, वालानाडु आकार की दृष्टि से अवरोही क्रम में इनका सही अनुक्रम कौन सा है? तो बी जो है पहले तीसरा, फिर पहला और फिर दूसरा हो जाएगा। चोल काल में कुर्रम क्या थे? तो चोल काल में कुर्रम ग्राम संघ थे। मिताक्षरा पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो यह जो है हिंदू कानून से संबंधित है। तंजौर चोलपुरम के बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राज राज प्रथम ने, राजराज ने करवाया था। प्राचीन भारत के राजवंशों में चोल को ही क्यों महत्वपूर्ण समझा जाता है? क्योंकि इस वंश के शासक के अत्यंत प्रभावी स्वायत्त प्रणाली का होना है। मंडलम, बलनाडु और नाडु किस राज्य से संबंधित है? तो ए चोल राज्य से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चोलों से संबंधित नहीं है? तो सी कैलाशनाथ मंदिर चोलों से संबंधित नहीं है। नाना देशी क्या थे? तो यह बी जो है एक व्यापारी श्रेणी के थे। किसके काल में गंगई कोडचोलपुरम चोल साम्राज्य की राजधानी बनी? तो बी जो है राजेंद्र प्रथम के काल में बनी। वह श्री विजय शासक जिसने राजराज प्रथम के काल में अपने पिता द्वारा नागपट्टना में आरंभ किए गए बौद्ध विहार के निर्माण कार्य को पूरा किया, कौन था? तो सी माराविजो तुंगवर्मन था। किस चोल शासक के विषय में कहा जाता है कि उसकी हत्या क्रुद्ध भीड़ ने कर दी थी? तो सी जो है अधिक राजेंद्र ने। निम्नलिखित में से किस चोल शासक की उपाधि पंडित चोल थी? तो बी राजेंद्र प्रथम की उपाधि पंडित चोल थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोल काल में राशि धान के रूप में संग्रह किए जाने वाले भूमि राजस्व को किससे मापते हैं? तो ए जो है कलम से मापते थे। निम्नलिखित राजाओं में से किसने खंभात में एक मस्जिद के जीर्णोद्धार के लिए अपने निजी कोष में से एक लाख बलोतरा का अनुदान दिया था? तो सी जो है जयसिंह सिद्धराज ने। तुंजादूर के बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था तो बी राजराज प्रथम ने करवाया था। चोल स्थानीय स्वशासन के लिए उत्तरदायी समितियों के सदस्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो मतदान द्वारा चुने जाते थे यह कथन सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। गांव के शासन को स्वायत्तशासी पंचायतों के माध्यम से संचालित करने की व्यवस्था का सूत्रपात किसने किया? तो बी जो है द्रविड़ों ने किया था। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छठवीं से बारहवीं शताब्दी तक दक्षिण भारत का राज्य एवं उसकी राजधानी सुमेलित नहीं है? तो सी जो है वह चेर पांडिचेरी हो जाएगा। श्री वल्लभ उपाधि किसकी विशिष्टता थी? तो यह डी जो है चालुक्यों की विशेषता थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक चोल सेना का भाग नहीं था? तो सी जो है रथ चोल सेना का भाग नहीं था। निम्नलिखित में से किसकी उपाधि त्याग समुद्र था? तो डी जो है विक्रम चोल का उपाधि त्याग समुद्र था। निम्नलिखित में से किस एक चोल शासक ने रामानुज को उत्पीड़ित किया था तथा उन्हें अपने राज्य से बाहर निकाल दिया था? तो बी जो है कुलोतुंग सेकंड हो जाएगा। वह कौन चोल नरेश था जिसने शासन काल में तंजोर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ था? तो सी जो है राजराज प्रथम हो जाएगा। चोल शासन में अधिकारियों का चयन करते समय निम्नलिखित में से किन प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता था? तो सी जो है एक, दो और तीन का प्रयोग किया जाता था। वह श्री विजय शासक जिसने राजराज प्रथम के कार्य काल में अपने पिता द्वारा नागपट्टना में आरंभ किए गए बौद्ध विहार के निर्माण कार्य को पूरा किया, कौन था? तो सी जो है मार विजयोतुंग वर्मन था। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चोलों से संबंधित नहीं है? तो सी कैलाशनाथ चोलों से संबंधित नहीं है। निम्नलिखित में से किस चोल शासक की उपाधि पंडित चोल थी? तो बी जो है राजेंद्र प्रथम की उपाधि पंडित चोल थी। किसके काल में गंगई कोड चोलपुरम चोल साम्राज्य की राजधानी बनी? तो बी जो है राजेंद्र प्रथम हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन चोलों के सिक्कों पर उत्कीर्ण नहीं है? तो डी जो है हाथी चोलों के सिक्कों पर उत्कीर्ण नहीं है।
किस चोल शासक के विषय में कहा जाता है कि उसकी हत्या क्रुद्ध भीड़ ने कर दी थी? तो सी जो है अधिक राजेंद्र के हत्या जो है कर दी थी। निम्नलिखित में से कौन गंगेकोड विरुद्ध से सम्मानित था? तो सी जो है राजेंद्र प्रथम था। प्राचीन भारत में यौधेय कौन थे? तो सी जो है एक गणतांत्रिक जनजाति थे। निम्नलिखित में से कौन परागमन शुल्क समाप्त करने के कारण सुंगन दार्वित विरुद्ध से सम्मानित था? तो सी जो है कुलोतुंग प्रथम सम्मानित था। चोल देशों में वीर पत्तनों का तात्पर्य था तो वीर वलंजू व्यापारियों की बस्तियां हो जाएगा इसका राइट आंसर। किसके शासनकाल में महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था? तो ए चालुक्य के शासनकाल में। निम्नलिखित में से कौन चोल राजा नहीं है? तो सी जो है कोकिल विक्रमादित्य चोल राजा नहीं है। निम्नलिखित में से किस पल्लव राजा की उपाधि राजसिंह थी? तो डी जो है नरसिंह वर्मन द्वितीय की उपाधि राजसिंह थी। प्रसिद्ध संस्कृत लेखक दंडिन किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो बी जो है पल्लव की सभा को अलंकृत करते थे। चोल राजाओं के स्नानागार एवं भोजनालय का प्रबंध कौन देखता था? तो सी जो है स्त्रियों तथा पुरुषों दोनों देखते थे। निम्नलिखित मंदिरों में से किस एक का संबंध चोलों से है? तो डी जो है तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर हो जाएगा। सूची फर्स्ट को सेकंड से सुमेलित कीजिए। इसका जो राइट आंसर है वह सी हो जाएगा, यानी कि लोक महादेवी का पट्टडकल का विरूपाक्ष हो जाएगा, नरसिंह वर्मन द्रौपदी रथ हो जाएगा, राजराज का चौथा तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर हो जाएगा तथा राजसिंह पल्लव का जो है दूसरा कांची का कैलाश मंदिर हो जाएगा। इस टाइप का आपको इसको मिलान कर लेना है। निम्नलिखित में से किनके अंतर्गत प्रशासन में महिलाओं को अपेक्षाकृत अधिक भागीदारी थी? तो ए चालुक्य में। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चोल के शाही सैन्य दल के लिए था? तो सी जो है भद्रका। निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा नीचे कूट के माध्यम से आपको उत्तर देना है। ए है जो है चोल राजा कुलोतुंग ने शैलेंद्र चूड़ामणि बिहार को प्रदत्त ग्राम का मुक्त कर दिया। कारण आर है कुलोतुंग कडारम को नष्ट करने का दावा करता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं, किंतु एक ही सही व्याख्या आर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोल काल में निम्नलिखित में से कौन सा एक शैक्षणिक उद्देश्य के लिए था? तो बी जो है सलभोग था।
चोल शासकों ने इस उद्देश्य से भूमि का विस्तृत मापन यानी सर्वे कराया, तो बी सरकार के राजस्व भाग को निश्चित करने हेतु। चोलकालीन सर्वाधिक प्रसिद्ध कांस्य प्रतिमा किसकी है? तो बी जो है नटराज की है। इनमें से किसने महाबलीपुरम में पंगोडा रथों का निर्माण कराया था? तो सी जो है पल्लवों ने कराया था। द्रविड़ मंदिर स्थापत्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण लक्षण है, तो बी गोपुरम है। किस पल्लव शासक ने सर्वप्रथम शिलाओं में उत्खनित मंदिर निर्माण करके चैत्यकारी विरुद्ध धारण किया था? तो ए जो है महेंद्र वर्मन प्रथम हो जाएगा। प्रसिद्ध नाटक मत्तविलास प्रहसन का उल्लेख सॉरी का लेखक कौन था? तो डी जो है महेंद्र वर्मन प्रथम था। चोल प्रशासन में राज्य की भौगोलिक प्रशासनिक इकाइयों का सही घटता क्रम क्या था? तो जो है इसका आंसर मंडलम, कोट्टम, नाडु और कुर्रम हो जाएगा। तो इस प्रैक्टिस सेट में बस इतना ही। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में गुप्त काल से संबंधित आपको हम बताएंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, thank you, जय हिंद, जय भारत।